नमस्कार दोस्तों, S.K Classes चैनल में आप सभी का स्वागत है। आप हमारे चैनल को अगर पहली बार आप देख रहे हैं तो इस चैनल को Subscribe करिएगा, साथ में बेल आइकन घंटी भी आप दबाइएगा ताकि आपको जो है बांग्ला लैंग्वेज की वीडियो मिलेगी और आप जो है बांग्ला लैंग्वेज बोलना सीख सकेंगे। यदि बांग्ला लैंग्वेज की बहुत सारा जो है वीडियो आप पाना चाहते हैं, देखना चाहते हैं तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जो है लिंक दिया गया है, वहाँ सब बहुत सारा जो है वीडियो देख सकते हैं। आइए शुरू करते हैं आज की वाक्य। मैंने सड़क द्वारा पूरे देश की यात्रा की है। আমি সড়ক পথে সমগ্র দেশ ভ্রমণ করেছি। मैंने सड़क द्वारा पूरे देश की यात्रा की है। আমি সড়ক পথে সমগ্র দেশ ভ্রমণ করেছি। इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, आपका लाइक ही जो है हमारे मेहनत का फल होता है। कार की डिक्की में अपना सारा सामान रख दो। গাড়ির ডিকিতে সমস্ত মাল পত্তর রেখে দাও। कार की डिक्की में अपना सारा सामान रख दो। গাড়ির ডিকিতে সমস্ত মাল পত্তর রেখে দাও। हम लोग बारी बारी से गाड़ी चलाएंगे। আমরা পালা করে গাড়ি চালাবো। हम लोग बारी बारी से गाड़ी चलाएंगे। আমরা পালা করে গাড়ি চালাবো। मैंने एयरबस द्वारा दिल्ली से कलकत्ता की यात्रा की। আমি एয়ার বাসে দিল্লি থেকে কলকাতা গিয়েছিলাম। मैंने एयरबस द्वारा दिल्ली से कलकत्ता की यात्रा की। আমি एয়ার বাসে দিল্লি থেকে কলকাতা গিয়েছিলাম। दिल्ली से मद्रास तक विमान का क्या किराया है? दिल्ली থেকে মাদ্রাজ বিমানে ভাড়া কত? दिल्ली से मद्रास तक विमान का क्या किराया है? दिल्ली থেকে মাদ্রাজ বিমানে ভাড়া কত? हमारा हवाई जहाज एक घंटा लेट हो गया। আমাদের বিমান এক ঘন্টা लेट হয়ে গেছে। हमारा हवाई जहाज एक घंटा लेट हो गया। আমাদের বিমান এক ঘন্টা लेट হয়ে গেছে। तुमने पेरिस की यात्रा एयर इंडिया से की या एयर फ्रांस से? তুমি एयर इंडिया না एयर फ्रांसे প্যারিসে গিয়েছিলে? तुमने पेरिस की यात्रा एयर इंडिया से की या एयर फ्रांस से? তুমি एयर इंडिया না एयर फ्रांसे প্যারিসে গিয়েছিলে?
मुझे बम्बई जाने वाले विमान को पकड़ने के लिए हवाई अड्डे जाना है। আমায় বোম্বাইগামী বিমান ধরবার জন্যে বিমানবন্দরে যেতে হবে। मुझे बम्बई जाने वाले विमान को पकड़ने के लिए हवाई अड्डे जाना है। আমায় বোম্বাইগামী বিমান ধরবার জন্যে বিমান বন্দরে যেতে হবে। दिल्ली से बम्बई जाने के लिए कौन सा विमान है? दिल्ली থেকে বোম্বাইগামী বিমান কখন ছাড়ে? दिल्ली से बम्बई जाने के लिए कौन सा विमान है? दिल्ली থেকে বোম্বাইগামী विमान কখন ছাড়ে? विमान द्वारा जल्दी पहुंचा जा सकता है। বিমানে তাড়াতাড়ি পৌঁছানো যাবে। विमान द्वारा जल्दी पहुंचा जा सकता है। বিমানে তাড়াতাড়ি পৌঁছানো যাবে। मैं विमान द्वारा जा रहा हूँ। আমি বিমানে या প্লেনে যাচ্ছি। मैं विमान द्वारा जा रहा हूँ। আমি বিমানে या প্লেনে যাচ্ছি। हवाई अड्डे चला जाए। চলো এয়ারপোর্টে যাওয়া যাক। हवाई अड्डे चला जाए। চলো এয়ারপোর্টে যাওয়া যাক। विमान आधे घंटे में उतरेगा। আধ ঘন্টার মধ্যেই प्लेन এসে যাবে। विमान आधे घंटे में उतरेगा। আধ ঘন্টার মধ্যেই प्लेन এসে যাবে। वे हमारे विमान की घोषणा कर रहे हैं। আমাদের বিমানের ঘোষণা করছে। वे हमारे विमान की घोषणा कर रहे हैं। আমাদের বিমানের ঘোষণা করছে। मैंने इसके पहले कभी विमान यात्रा नहीं की है। আমি এর আগে কখনো বিমানে চাপিনি। मैंने इसके पहले कभी विमान यात्रा नहीं की है। আমি এর আগে কখনো বিমানে চাপিনি। अपने सामान की पर्चों को सावधानी से रखो। নিজের জিনিসপত্রের কাগজ या রসিদ সাবধানে রেখো। अपने सामान की पर्चियों को सावधानी से रखो। নিজের জিনিসপত্রের কাগজ या রসিদ সাবধানে রেখো। क्या मैं खिड़की के पास बैठ सकता हूँ? আমি কি জানালার পাশে বসতে পারি? क्या मैं खिड़की के पास बैठ सकता हूँ? আমি কি জানালার পাশে বসতে পারি?
विमान उड़ने वाला है या हम जमीन छोड़ रहे हैं। विमान ओड़बार मुखे या आमरा माटी छाड़छि। विमान उड़ने वाला है या हम जमीन छोड़ रहे हैं। विमान ओड़बार मुखे या आमरा माटी छाड़छि। इस प्रकार इस वीडियो को अपने दोस्तों और फ्रेंडों में खूब ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा और इस वीडियो को लाइक भी करिएगा। नमस्कार दोस्तों, धन्यवाद।